दिख्विजे वोले मोदी की गैरंटी चंदा दो धंदा लोग कहां देश में असमवेदानिक एमर्जंसी जैसे हाला इवी एम में गड़बड़ी करने वालों को फासी दी जाएगी नमशकार आप देख रहे हैं द्खबरदार न्यूस तो चलिए रूक करते हैं आज की प्रमोख और बड़ी खबर पर आपकी आवाज ऐसी जिसे ना कोई दवा सकता है ना जुका सकता है हम करते हैं सब को खबरदार राजगर संसदिय छेतर में 33 साथ बाद चुनाव लड़ने की चर्चा के बीच पूर्व मुख्य मंत्रे दिगविजय सिंग ने आज बोपाल में प्रेस कॉन्फरेंस की है दिगविजय ने एक सवाल के जवाब में कहा सतर के दशक में अमर्जनसी कानून के अंतरगात की गई थी यह अमर्जनसी तो असमविधार एक अमर्जनसी है मोदी की गैलेंटी है चंदा दो धंदा लोग EVM में गड़बडी को लेकर दिगविजय ने कहा मशीनों में हेरा फेरी करने वालों को मैं चेतावरी देना चाहता हूँ वो एक दिन पकड़े जाएंगे हम लोग काफी नजदीक पहुँच चुके हैं जिस दिन पकड़े जाएंगे देश द्रों में उन्हें फासी दी जाएगी एडी से कहा जाता है जाकर गलागोटो दिगविजय सिंग ने कहा डोग तुलना करते हैं सतर की अमर्जशी और अब के हालाद की वह एमर्जशी लागू की गई थी अंडर एक्ट यानि कानून के अंतरगठ थी यह emergency तो असम विधाने के emergency हैं जिसके माधियम से EDCBI को कहा जाता है कि फलाने आदमी के पास जाकर उसका गला गोटो उसके बाद वसू लिकरो इसलिए इनका मुकाबला नहीं किया जा सकता EVM पर सवाल उठाते हुए जवाब कोई नहीं देता दिगविजय ने कहा देश में लोकतंतर का गला घोटा जा रहा है जिस तरह आमिश्या क्रोनोलोजिकल ओडर की बात करते हैं उसी तरह मैं भी बता रहा हूँ 2014 के चुनाव को जो जनादेश मिला है वह कड़ बढ़ है EVM के उपर प्रशन उठते हैं इसका जवाब बना तो चुनावायोग देता है और ना ही सरकार 2014 में कहा हमें 272 के उपर सीटे मिलेंगी 284 आए फिर कहा 300 पार 303 आए अब कह रहे हैं 400 पार इसका आती विश्वास हमें शक पैदा करता है खबरों में अब तक के लिए बस इतना ही शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अपने सपनों का घर बना रहे हैं AP Construction Solutions आपके लिए तैयार है मजबूत सिविल इंजिनियरिंग से लेकर आकरशक वास्तु कला और विशशग्य वास्तु परामर्ज तक हम आपके सपने को साकार करते हैं वास्तु कला वास्तु और हुनर इतने बढ़ियां दिये गए नमबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं